नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित Astrologer. जी हाँ दोस्तों, मैंने आपको जो है सोमवार के मार्केट के बारे में एस्ट्रोलॉजी के बेस पे जानकारी दी थी, जिसमें आपको निफ्टी और निफ्टी बैंक में अच्छी मद्दी के संकेत दिए गए थे और इसके साथ जो है सामान्य सुधार के लिए बतलाया गया था, लेकिन हमें अच्छी मद्दी ही देखने को मार्केट में मिली, क्योंकि जो जानकारी दी गई थी एस्ट्रोलॉजी के बेस पे दी गई थी। जैसा आप जानते हैं कि हमारे कार्यालय से जो है जन्म पत्रिकाएं देखी जाती हैं, बनवाई जाती हैं। इसके साथ ही साथ आप gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil आदि का जो है मंथली, वीकली, दैनिक प्रेडिक्शन प्राप्त कर सकते हैं। और इसके साथ जो है आप अपना राशिफल मंथली, वीकली भी बनवा सकते हैं, जिससे कि आपको पता लग जाता है कौन सा दिन आपका शुभ है, कौन सा दिन अशुभ है। इसके लिए हमें विशेष जो है इसके लिए विशेष जो है हमें अपनी जन्म पत्रिका से विचार करने से और सही और सटीक फल जो है प्राप्त होता है। जैसा जानकारी आपको दी गई थी निफ्टी, निफ्टी बैंक के बारे में, तो हमने जो गिरावट देखी आज निफ्टी आपका पंद्रह हज़ार सात सौ ग्यारह तक जो लो गया और मेरे द्वारा जो टारगेट निकाला गया था पंद्रह हज़ार सात सौ पचास निकाला गया, तो लगभग जो टारगेट निकाला जाता है वह मार्केट पार कर जाता है। सिल्वर के लिए भी मैंने चौवन हज़ार, गोल्ड के लिए भी मैंने चौवन हज़ार का टारगेट बतलाया था, वह टारगेट भी पार, पूरा हुआ। और इकहत्तर हज़ार चांदी के लिए बतलाया था, तो वह टारगेट भी पूरा हुआ। तो जी हाँ दोस्तों, आप जानते हैं कि हमारे सारे कार्य जो रहते हैं एस्ट्रोलॉजी के बेस पे किए जाते हैं। जब भी आप मार्केट में काम करते हैं, मार्केट का रुख देखें, अपने स्वविवेक का उपयोग जरूर करें। अब हम देखेंगे कि सोमवार का आपका, मंगलवार का मार्केट कैसा रहेगा, यानी कि 8 मार्च का 2022 का जो है आपका मार्केट कैसा रह सकता है, क्या तेज़ी होने वाली है या फिर मंदी ही होने वाली है, ग्रह स्थिति क्या कह रही है, इसके बारे में सबसे पहले हम पंचांग का अवलोकन करेंगे। बहुत से लोग कुंडली दिखलाने के लिए पूछते हैं, तो जी हाँ दोस्तों, जो नंबर मोबाइल जो वीडियो में दिया जाता है वह कार्यालय का नंबर है, उस पर आप संपर्क करके जो है अपनी जन्म पत्रिका दिखला सकते हैं, बनवा सकते हैं और यह सारी चीज़ें जो चार्जेबल रहती हैं। इसके साथ हमारे कार्यालय से gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil, copper आदि का जो है दैनिक मंथली वीकली प्रेडिक्शन दिया जाता है, वह भी आप पार कर सकते हैं और प्राप्त कर सकते हैं। और उसके साथ जो है टारगेट भी दिया जाता है, कॉल भी आप प्राप्त कर सकते हैं, जानकारी कर सकते हैं कब तेज़ी के योग हैं या कब मंदी के योग बने हुए हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अब सबसे पहले हम देखेंगे कि आपका पंचांग क्या कह रहा है। कल मंगलवार का दिन रहेगा, कृतिका नक्षत्र का प्रभाव रहेगा, मेष राशि रहेगी आपके बारह बजकर तीस मिनट तक। इसके बाद वह सब राशि का प्रभाव पूरे दिन रहेगा। तो कल जो है राशिफल में कुछ उथल पुथल देखने को मिल सकती है, क्योंकि कल दो राशियों का जो है प्रभाव आ रहा है राशियों के ऊपर। तो यदि हम थोड़ी सी भी भूल चूक करते हैं तो हमें अधिक नुकसानी उठानी पड़ सकती है। तो इसीलिए राशिफल को थोड़ा ध्यान से सुनें।
सबसे पहले हम देखेंगे मेष राशि वालों के लिए कल जो है बारह, साढ़े बारह बजे के बाद से लाभ का योग बनेगा और इसके साथ जो है सुबह काम करते हैं तो हानि हो सकती है आपको। वृषभ राशि वालों के लिए बारह बजे के बाद से हानि का योग शुरू हो जाएगा। इसके पहले भी हानि का ही योग है, काम ना करें या संभल के काम करें, बड़े अमाउंट का व्यय ना करें। मिथुन राशि वालों के लिए जो है हानि का योग है, काम ना करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। कर्क राशि वालों के लिए पूर्ण लाभ का योग है, काम करके आपको लाभ मिलेगा। अगली राशि आती है आपकी सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए भी लाभ का योग बना हुआ है, काम करके आपको लाभ की प्राप्ति होगी। कन्या राशि वालों के लिए कुछ लाभ कुछ हानि का मिश्रित योग है, तो जहां पर भी आपको लाभ मिल जाता है वहां आप मार्केट से बाहर हो सकते हैं। तुला राशि वालों के लिए भी कुछ लाभ कुछ हानि का योग है, लाभ मिलते ही मार्केट से बाहर हो जाएं। वृश्चिक राशि वालों के लिए भी जो है बारह बजे के बाद से लाभ का शुरू होगा, लाभ का योग शुरू होगा, इसमें आप काम कर सकते हैं। धनु राशि वालों के लिए पूर्ण हानि का योग है, काम ना करें तो बेहतर रहेगा। मकर राशि वालों के लिए पूर्ण लाभ का योग है, काम करके लाभ की प्राप्ति होगी। कुंभ राशि वालों के लिए हानि का योग है, कुछ लाभ कुछ हानि का योग है, तो लाभ मिलते ही मार्केट से बाहर हो जाएं। मीन राशि वालों के लिए पूर्ण लाभ का योग है, काम करके आपको लाभ मिलेगा। तो जी हाँ दोस्तों, यह है आप राशिफल जो देख सकते हैं, अपनी चालू नाम की राशि, जन्म नाम की राशि से देख सकते हैं, लेकिन हमें अपना अधिक सूक्ष्म फलादेश अपनी जन्म पत्रिका से ही करवाना चाहिए। अब हम देखेंगे कि निफ्टी में कल क्या हो सकता है। तो निफ्टी में जो है पंद्रह हज़ार तक निफ्टी पहुंच चुका है कि यह चौदह पर भी जा सकता है। तो आगे की और ग्रह स्थितियां क्या कहती हैं इसके बारे में भी मैं अगले वीडियो में आपको जानकारी दूंगी। लेकिन आज अभी निफ्टी के बारे में देखते हैं। जो मार्केट बंद हुआ था पंद्रह हज़ार आठ सौ तिरसठ पे ये बंद हुआ था, लो गया था पंद्रह हज़ार सात सौ ग्यारह, हाई गया था पंद्रह हज़ार नौ सौ चौवालीस। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे कि कल क्या हो सकता है। तो कल भी ग्रह स्थिति के अनुसार जो है नौ से लेकर के एक बजे तक यहाँ अप डाउन की स्थिति बराबर बनी रहेगी और जो है कुछ यहाँ पे सुधार संभव हो सकता है बारह तीस से लेकर के लगभग एक तीस के बीच में, लेकिन इसके बाद ही मार्केट में डाउन की स्थिति ही बन सकती है। तो जी हाँ दोस्तों, यह जानकारी मैंने आपको एस्ट्रोलॉजी के बेस पे दी है और इसके साथ कल का जो टारगेट रह सकता है लगभग जो है एक सौ साठ से लेकर के लगभग दो सौ नब्बे पॉइंट के अंतर्गत जो है मार्केट में काम हो सकता है। अधिक जानकारी के लिए आप कार्यालय के नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। नमस्कार।